Hello everyone, today we will solve exercise three A class ninth में, और मैं आई सी एस ई बोर्ड की सेलिना पब्लिशर की जो बुक है कॉन्साइज मैथमेटिक्स, जिसके writer mister R K Bansal ji हैं, मैं उस बुक को सॉल्व कर रहा हूँ। टॉपिक आपका है कंपाउंड इंटरेस्ट। इससे पहले चैप्टर टू भी कंपाउंड इंटरेस्ट था, लेकिन उसमें जब हमने सॉल्व करे थे वो था यूजिंग विदाउट फॉर्मूला, तो उन क्वेश्चनों को सॉल्व करने में थोड़ा टाइम लगता था। इसमें हम फॉर्मूला यूज करेंगे, ये थोड़ी जल्दी हो जाएंगे। चलिए करते हैं टाइम ना वेस्ट करते हुए question number one of exercise three A, ठीक है ना। उससे पहले एक बार मैं आपको क्वेश्चन के लिए फॉर्मूले रिवाइज करा देता हूँ। इसमें एक ही फॉर्मूला लगना है, A is equal P one plus R upon hundred raise to the power N. आप चाहे स्मॉल are लिख लो या कैपिटल आर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ना। हो सकता है आप लोग के हैबिट हो स्मॉल are रखने की, उससे कोई फर्क नहीं है। यहाँ ए क्या है, ए होता है अमाउंट, और अमाउंट क्या होता है, कुछ समय बाद मिलने वाला प्रिंसिपल इंक्लूडिंग इंटरेस्ट। जो प्रिंसिपल हमने जमा करा है या किसी को बोरो दिया है वो, और प्लस इंक्लूडिंग उसमें जो इंटरेस्ट वो कहलाता है अमाउंट। Are, small are या कैपिटल आर, कुछ भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना, खाली ऐसे लिख दूँ। और ये पर एनम होती है, इस फॉर्मूले में पर एनम होती है। एन क्या है, नंबर ऑफ ईयर्स, टाइम है, मतलब कितने टाइम का है। जब ये फॉर्मूला यूज करते हैं तो नंबर ऑफ ईयर्स में टाइम दिया होगा। अगर ये पर एनम है तो यहाँ ईयर्स लगाएंगे, हाफ ईयरली है तो यहाँ एन की वैल्यू क्या होती है, हाफ ईयरली के हिसाब से लगाते हैं। सवाल आएगा जब डिस्कस कर लेंगे। तो बस हो गया। अब हमें कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड करनी होगी, तो सी आई कैसे निकालेंगे, हम अमाउंट निकालेंगे इस फॉर्मूले से, पी गिवन होगा तो फिर क्या लिखेंगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर दो, वो इंटरेस्ट होती है। कंपाउंड है तो कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है तो सिंपल इंटरेस्ट निकालते हैं, ठीक है। अमाउंट से प्रिंसिपल को माइनस कर देंगे। तो ये फॉर्मूले आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज में थ्री ए में इतने से ही काम हो जाएगा, इसलिए मैंने इसे ही लिखा है। बाकी सक्सेसिव ईयर की रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग होगी, जब आएंगे हम वही डिस्कस कर लेंगे। चलिए अब करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, दिखाते हैं क्या है, ये सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन वन आपका है, choose the correct answer from the option given below. A part इसका क्वेश्चन वन में कई पार्ट है, A B C D E F G A तक है, तो A part, if P equal to some land, R equal to rate of interest per year, N number of years and amount A. तो पूछा इनमें से कौन सा फॉर्मूला सही है, तो पहले ही सही नजर आ रहा है शायद, A equal to P one plus R upon hundred is to power N. दूसरा देख लेते हैं, A minus P equal to, अगर ये पी को हम नीचे, ये तो फॉर्मूला तो हमने बताया था यही होता है, हो सकता है दो आंसर भी हो सकते हैं। कब होते हैं, जब पी को अपॉन में लिया था, तो अगर ए माइनस पी की जगह ए अपॉन पी होता वन प्लस तो ये सही होता, लेकिन ये ए माइनस पी पी इधर तो आएगा नहीं, ये तो गलत, ये तो है ही आंसर आपका फर्स्ट हो गया। और देख लेते हैं, A equal to P one minus R upon hundred जबकि प्लस होता है, A minus P one minus वही कर दिया, बस प्लस की जगह माइनस, तो एक ही पहले ही ऑप्शन इसका सही है। तो फर्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए का कौन सा ऑप्शन हो गया, option one. Clear.
ऑप्शन क्वेश्चन नंबर वन का ए का आपका first is the correct option. ये हम अभी डिस्कस करी थे, वही तो फॉर्मूला लगा था, A equal to P one plus R upon hundred की पावर एन, आर स्मॉल है कैपिटल उसको रेट ऑफ इंटरेस्ट से मतलब है ना। दिखाते हैं आपको बी पार्ट क्या है। B, if the letters use have usual meaning R one percent and R two percent are rate of interest for two consecutive या सक्सेसिव ईयर, कुछ भी बोल सकते हैं year, then A equal to P one plus, अभी ऊपर कहीं रहता ये भी आते हैं वो यहाँ आ गए। तो क्या होता है R one R two R three R four अलग अलग साल के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट हो सकती है। तो हमने कितना फॉर्मूला पढ़ा है, P one plus R one upon hundred की पावर एन, यहाँ क्या वन वन ईयर तो एन की पावर वन हो गई, तो इन टू में प्लस सी आएगा are to हो जाएगा। तो ये आंसर का सही हुआ, A equal to P one plus R one upon hundred one plus R two upon hundred. मान लो थ्री ईयर्स के लिए होता है आर थ्री, तो इन टू यानी कि ब्रैकेट में लिख देते one plus R three upon hundred and so on and so on का मतलब समझ आ गया। हो सकता है चार पाँच छः साल के लिए अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट है हर ईयर के लिए, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो लगा देंगे one plus R one upon hundred, one plus R two upon hundred, one plus R three upon and so on. लेकिन यहाँ केवल R one R two two years के लिए लिखा था, तो ये ऑप्शन टू इसका सही हो गया। ओके, तो मैं लिख लेता हूँ इसका ये ऑप्शन सही होगा। मैं वीडियो ऑन करना भूल गया था, लिख पहले लिया था ये, जो कि ऑप्शन सेकंड में दे रखा है, तो option second is the correct option. देखते हैं सी पार्ट आपको। सी पार्ट है compound interest on six thousand in two years at five percent per annum क्या होगा। फॉर्मूले से निकाल देंगे, फॉर्मूला ये है, लेकिन आपका एम सी क्यू है तो एम सी क्यू क्या होता है थोड़ा विदाउट फॉर्मूले से ईजी होता है। कैसे बताता हूँ, सिक्स थाउजेंड का फाइव परसेंट की तरफ से वन ईयर का निकाल लो, थ्री हंड्रेड हो गया। अब थ्री हंड्रेड का फाइव परसेंट और निकाल लो, कितना आएगा, थ्री हंड्रेड का फाइव परसेंट फिफ्टीन आएगा, तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन दूसरे का, थ्री हंड्रेड आंसर वन हो गया, सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन। कुछ नहीं समझ में आया हुआ है ना, <laughs> मुझे लग रहा नहीं आया हुआ, तो चलो फॉर्मूले से करते कैसे हो बताते हैं। तो देखो सी में हमें प्रिंसिपल दे रखा था सिक्स थाउजेंड रुपीज़, तो लिख लीजिए सी सीधा six thousand rupees, time N two years और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आर है फाइव परसेंट पर एनम। तो फॉर्मूला लगा दो ए इक्वल टू पी, अभी पहले सवाल ये इसलिए मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ, बाद में हम डायरेक्ट डायरेक्ट फॉर्मूले की बजाय सीधे फॉर्मूले में वैल्यू पुट करेंगे। तो अमाउंट निकलेगा सी कितना, ये six thousand, one plus R कितना है five upon hundred raised power. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, हंड्रेड पूरा ले लो, हंड्रेड प्लस are आपका एक स्टेप बच जाएगा। तो ये आप टेंथ स्टैंडर्ड में है, सॉरी ये नाइन्थ की है, तो कितना हो जाएगा हंड्रेड एल सी एम लोगे तो हंड्रेड प्लस फाइव कितना हो जाएगा one hundred five upon hundred का होल स्क्वायर। क्लियर, टू से कैंसिल हो जाएगा, सॉरी फाइव से, फाइव टू जा फाइव वन जा फाइव टू जा फाइव, तो कितना हो गया six thousand twenty one into twenty one, twenty का square twenty into twenty one two one two, Two zero cancel, two two जा फोर, ये समझिए टू टू जा फोर और फोर से फिफ्टीन बार कैंसिल, तो कितना हो गया fifteen into twenty one into twenty one कितना फोर हंड्रेड फोर्टी वन होते हैं। फिफ्टीन का मल्टीप्लाई कर दो, थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं, कैलकुलेटर तो है ना, ये तो आप जानते हो। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन कैरी वन, फिफ्टीन फोर जा sixty one sixty one carry six, fifteen four जा सिक्सटी और वन सिक्सटी वन। कुछ गलत कर दिया, कुछ गलत कर दिया। फिफ्टीन वन जा fifteen carry one, fifteen four जा सिक्सटी वन, हाँ सिक्स आया, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी और सिक्स, तो ये आ गया अमाउंट इतने रुपीस। तो समझ गए सी आई क्या हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो अमाउंट हमारा आया six thousand six hundred fifteen और प्रिंसिपल था सिक्स थाउजेंड रुपीज़, तो सब्ट्रैक्ट करोगे तो आ गया six six hundred fifteen rupees, जो कि हमें किस ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन वन में। तो option one is the correct option. Okay, चलिए करते हैं डी पार्ट। डी पार्ट है आपका a sum of money lent at ten percent C I compounded yearly become six thousand fifty in two years. The sum lent is, तो हमने कितना मनी उधार लिया था दो साल में, कितना होता है सिक्स थाउजेंड फिफ्टी रुपीज। कैसे होगा बताते हैं। तो डी पार्ट में हमें क्या दे रखा है उसको हम लिख लेते हैं। क्या क्या दे रखा था सुनो। A sum of money lent at ten percent, rate of interest दे रखी है ten percent per annum, C I compounded yearly become, यानी कि अमाउंट हमें दे रखा है six thousand fifty rupees in two years और नंबर ऑफ ईयर्स दे रखे हैं, टाइम दे रखा है टू ईयर्स। तो सीधा सीधा पी निकालना है, तो फॉर्मूला लगा दो A equal to P one plus R upon hundred raise to the power n. A की वैल्यू सिक्स थाउजेंड फिफ्टी, P हम निकाल लेंगे, वन प्लस are कितना है ten upon hundred raise to the power two. Clear ना, क्या होगा जीरो से जीरो कैंसिल और ten L C M, six thousand fifteen equal to P, ten L C M, तो ये कितना होगा टेन प्लस वन लिख दो डायरेक्ट इलेवन का होल स्क्वायर। तो six thousand fifty ten percent ही था ना, two years ten percent six thousand fifty है। ओके, पी इलेवन का स्क्वायर क्या था वन हंड्रेड ट्वेंटी वन और टेन का स्क्वायर हंड्रेड, तो प्रिंसिपल कितना हुआ six thousand fifty into hundred upon one hundred twenty one. Eleven से शायद कैंसिल हो जाए, देखते हैं, इलेवन बन जाए इलेवन, इलेवन बन जाए इलेवन, इलेवन फाइव जा fifty five, carry five, five five fifty five, eleven five fifty five zero, फिर इलेवन से इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव और जी जीरो, फिफ्टी का हंड्रेड में मल्टीपल करेंगे तो कितना आ गया ये तो आप जानते हैं, फिफ्टी का हंड्रेड में करेंगे तो ये आ गया फाइव थाउजेंड। तो प्रिंसिपल कितना हो गया Rupee five thousand. Principal यानी कि सम एक ही चीज होती है। यही पूछा था इसमें कि सम बताना है, the sum lent is, तो आंसर हो गया फाइव थाउजेंड। देखता हूँ किस ऑप्शन में दे रखा है, ये ऑप्शन थर्ड में हमें गिवन है, तो इसका third option is the correct option. Okay, now E part, on a certain sum the compound interest in one year five hundred fifty if the rate of interest ten percent the sum. ऊपर की तरह सीधे सीधे देखो, अब इसमें क्या है, कंपाउंड इंटरेस्ट दे रखा है, अमाउंट नहीं दे रखा है, कंपाउंड इंटरेस्ट, वहां कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं अमाउंट दे रखा है, इतना अंतर है। Rate of interest ten percent है तो हमें, और टाइम कितना रखा वन ईयर, तो हमें बताना है कितना सम होगा। चलिए करते हैं फटाफट, कैसे वो बताते हैं। तो ई पार्ट में क्या करना है, हमने पी को पी ही मान लिया, let principal equal to P rupees. Okay, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें दे रखी है टेन परसेंट पर एनम, और यहाँ वन वन ईयर ही तो था, वन ईयर, हाँ, तो फॉर्मूला लगा दो, ए निकाल लो amount, A is equal P one plus R upon hundred raise to the power N. तो ए निकालो, इससे पी के टर्म आ जाएगी, पी को पी मान लिया हमने, one plus rate of interest ten percent रखी है पहले। अब देखो उसको जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट एस I भी निकाल सकते हो, क्योंकि वन ईयर की एस I या सी आई सेम होती है। अब ये कंपाउंड इंटरेस्ट फॉर्मूला चला है, इसने फॉर्मूले से कर दिया कि आपको फॉर्मूला याद हो जाए। तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो अमाउंट कितना हो गया P, ten L C M, ten plus one power one लिखो ना लिखो, तो कितना हो गया इलेवन अपॉन टेन। क्लियर, यानी कि जो अमाउंट निकल के आ गया कितने रुपीज आ गया, इलेवन पी अपॉन टेन। अब सी आई हमें दे रखा है, सी आई होता क्या है, amount minus principal equal to होता है कंपाउंड इंटरेस्ट। अमाउंट कितना है eleven P upon ten minus P, और कंपाउंड इंटरेस्ट दे रखा था फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, इसमें एल सी एम टेन आएगा, तो इलेवन पी माइनस टेन का पी में मल्टीपल होगा ten P, five hundred fifty. Clear, eleven P में से टेन पी सब्ट्रैक्ट करें तो खाली पी बचेगा, और क्रॉस मल्टीपल कर दे टेन का, फाइव फिफ्टी इंटू टेन, तो पी निकलाया five thousand five hundred rupees. तो ये सम लैंड था जो उधार लिया गया था वो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये हो गए, जो कि हमें फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। तो fourth option is the correct option. Okay, चलिए लेते हैं एफ पार्ट। एफ पार्ट है four thousand amount to four thousand six hundred in one year at compounded interest, compounded yearly, the rate of interest. तो सीधे सिंपल सिंपल दिखाई दे रहा है, एक ही साल का है, चार हज़ार रुपये थे, चार हज़ार छः सौ रुपये हो गए इन वन ईयर, है ना। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालनी है, आप फॉर्मूले के हिसाब से भी कर सकते हो, A equal to P one plus R upon hundred की पावर एन, एन की जगह वन आ जाएगा, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। या दूसरा मेथड क्या है, चार हज़ार पर कितनी इंटरेस्ट मिली एक साल की, छः सौ रुपये, है ना। रेट का फॉर्मूला डेफिनेशन क्या होती है, रेट होती है वो सम ऑफ मनी जो हमें सौ रुपये पर एक साल में मिलता हो वो कहलाती है रेट। रेट डेफिनेशन। तो यूनिटरी मेथड से भी करते हो। फोर थाउजेंड पर मिल रहे हैं हमें छः सौ रुपये एक साल के, एक रुपये में मिलेंगे फोर थाउजेंड छः hundred four thousand six hundred upon four thousand, तो हंड्रेड पर मिलेंगे हंड्रेड, वो भी निकलाएगा, है ना। तो चलिए मैं फॉर्मूले से कर दूँ फटाफट, कोई झंझट ही नहीं है। तो यहाँ पर प्रिंसिपल हमें दे रखा है four thousand rupees, amount given है four thousand six hundred rupees, time दे रखा है वन ईयर। हमें फॉर्मूला वन में ए, अब मैं लिख फॉर्मूला लिख रहा A equal to P, value put करूँ direct, one plus R upon hundred raise to the power n, ठीक है ना, ये अपॉन में आएगा ही आएगा। तो टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, और ये नीचे ले जाता हूँ मैं forty six upon forty equal to क्या बचा one plus R upon hundred, one इधर आएगा तो forty six upon forty minus हो जाएगा आर अपॉन हंड्रेड, क्लियर। तो इसमें फोर्टी एल सी एम, तो क्या जाएगा forty six minus forty R upon hundred, ये कितना हो गया six upon forty is equal R upon hundred. तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी हो गई six upon forty into so cross multiple twenty two जा ट्वेंटी फाइव जा टू थ्री जा और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सीधी सीधी आ गई rate of interest fifteen percent per annum. देखते हैं किस ऑप्शन में दे रखी है, ये हमें फर्स्ट ऑप्शन में दे रखी है, तो option first is the correct option. Okay, चलिए करते हैं इसका लास्ट पार्ट, जी पार्ट क्या है दिखाते हैं आपको। जी पार्ट है rupee four thousand amount to five thousand seventeen point six zero in two month at compound interest rate compounded per month. जब पर मंथ लिख ली तो फॉर्मूला वही लगेगा, मंथ है तो टू ये पावर आ जाएगा ना। अगर rate of interest per year होती तब प्रॉब्लम आती है, यहाँ सेम है टू मंथ है और यहाँ क्या है rate of interest per month, तो सीधा सीधा फॉर्मूला कुछ चेंज नहीं करना है। तो जैसे अभी सवाल करा था सेम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालनी कैसे होगा करते हैं फटाफट। तो जी में हमें प्रिंसिपल गिवन है फोर थाउजेंड रुपीज, अमाउंट दे रखा है, रुपी का सिंबल लगाना भूल गया, five thousand seventeen point six zero rupees and two month. अब यहाँ मंथ होता तो प्रॉब्लम कब आती, जब कंपाउंड इंटरेस्ट हमें दी होती पर ईयर, लेकिन रेट ऑफ जो इंटरेस्ट दे रखी है पर मंथ ही दे रखी है, नहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट जो फाइंड करनी है पर मंथ ही फाइंड करनी है, तो पर मंथ में निकल गई टू है, तो सीधा सीधा फॉर्मूला वही ए इक्वल टू पी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है, A equal to P one plus R upon hundred raise to the power n. अगर पर एनम फाइंड होती, ईयर में होती और पर मंथ पूछी तो हम एंड ट्वेल्व से डिवाइड करते हैं, यहाँ ट्वेल्व का मल्टीपल करते हैं, तो पावर ट्वेल्व बहुत बड़ी हो जाती है, इसलिए टू मंथ ही रखा, इसलिए मंथ में कर दिया उन्होंने, कुछ चेंज नहीं करा है। तो वैल्यू पुट कर देते हैं five thousand seventeen point six zero is equal four thousand, one plus R हमें फाइंड करना है, power two. Clear? वही क्रॉस मल्टीपल नीचे आएगा, five zero one seven point six zero. अब यहां पर एक बात ध्यान रखोगे, जो time one plus R upon hundred power क्या है, मतलब टाइम टू यानी कि स्क्वायर, तो ये भी हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी का स्क्वायर बनेगा। अगर टाइम होता थ्री ईयर्स या थ्री मंथ पावर थ्री होता तो इधर वाली संख्या पूरा किसी ना किसी का क्यूब होती। तो क्या करें, डेसिमल के बाद जीरो, चलो हटा, डेसिमल हटाया दो जीरो डालिए और फिर जीरो से एक जीरो तो कैंसिल हो ही जाना है। अब स्क्वायर है, नीचे किसी का स्क्वायर बनना है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी का स्क्वायर होता है, है ना, ट्वेंटी का। आप कैंसिल करना चाहो कैंसिल कर सकते हो, लेकिन मैं कैंसिल कर नहीं रहा जानकर, क्योंकि मुझे यहाँ स्क्वायर बनता हुआ शायद आ रहा है नजर। मैंने देखा फोर फोर कह रहा हूँ सॉरी फोर्टी थाउजेंड ट्वेंटी का स्क्वायर नहीं होता, one two three four two hundred का स्क्वायर, ठीक है ना। तो अब ऊपर आ रहा है सिक्स, तो सिक्स कब आएगा, टू हंड्रेड से बड़ी संख्या है, तो फोर फोर या सिक्सटीन, ये टू हंड्रेड फोर का स्क्वायर हो सकता है। अब मैं मल्टीपल करके देता हूँ, two hundred four two hundred four ये बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। मैंने मल्टीपल करा, two hundred four into two hundred four नहीं बैठ रहा, four one six one six आ रहा है, तो ये तो कैंसिल नहीं हो रहा। तो हटाओ, पहले तो कैंसिल करते हैं, बाकी संख्या बाद में देखेंगे। फोर से हो जाएगा, फोर हाँ हो जाएगा, तो फोर से डिवाइड करते हैं, फोर वन जा जीरो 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 जीरो, क्लियर। आहो ये बहुत गर्म हो गया मोबाइल है ना, इसलिए लिखा गया। ओके चलिए कोई बात नहीं, मैं तो कुछ करता हूँ उसका। तो फोर से तो काट दिया, फोर से कैंसिल करें, फोर वन जा बल्कि ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, टू बचा two one twenty one, four से तो काट रहे थे हाँ, twelve four forty eight, forty eight का मतलब टू ट्वेंटी वन, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी वन बचा one seven seventeen, four four जा सिक्सटीन, वन बचा फोर फोर जा सिक्सटीन। ओके ये हो गया। यहाँ थोड़ी जगह कम है, मैं दोबारा से नीचे लिख लेता हूँ। तो हमारे पास ये आ गया one two five four four upon ten thousand equal one plus R upon hundred का होल स्क्वायर। फोर से ये फिर कैंसिल हो जाएगा, फोर से ट्वेंटी फाइव जीरो जीरो, हाँ काट दो, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तो ट्वेंटी किसका हो जाएगा, फिफ्टी का स्कोर हो जाएगा। तो ये देखते हैं, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर वन जा फोर, कैरी वन फोर्टीन हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू बचा, two four twenty four six जा, क्लियर। अब ये देखो किसका स्क्वायर बैठ रहा है, फाइव जीरो फिफ्टी का स्क्वायर, तो क्या ये फिफ्टी फोर का स्क्वायर, फोर फोर जा सिक्सटी या फिफ्टी सिक्स का भी स्क्वायर हो सकता है। पहले मैं चेक कर ले रहा हूँ, फिफ्टी फोर का बैठ रहा नहीं बैठ रहा, मल्टीपल करके है ना, वीडियो पॉज करके।
तो मैंने कर लिया, तो ये फिफ्टी सिक्स का आया। और आपको अगर प्रॉब्लम इसमें हो रही हो तो आप और कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है ना, वीडियो लंबी हो जाएगी। चलो अब कैंसिल करके दिखाते हैं जल्दी। क्या फाइव से फोर से फिर कैंसिल हो जाएगा, टू जीरो तो फोर से हो जाएगा, कितना होगा फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, क्लियर ना, carry one one zero ten, four two जा एट, फोर फाइव जा फोर से ये कैंसिल कर लो, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, थ्री बचा three three thirty three, four eight जा थर्टी टू, वन बचा फोर फोर जा सिक्स, ठीक है। अब ये कैंसिल नहीं होगा किसी से, तो ये क्या आ गया seven eight four upon six hundred twenty five is equal one plus R upon hundred की पावर टू। ओके, अब स्क्वायर आपको याद होना चाहिए कम से कम फिफ्टी तक। अगर फिफ्टी तक के स्क्वायर है तो आपको मालूम होना चाहिए सेवेंटी सॉरी ट्वेंटी एट का स्क्वायर होता है, ये ट्वेंटी एट का स्क्वायर हो गया, देखो बन गया स्क्वायर, हंड्रेड परसेंट बन गया। यहाँ जो पावर होगी टू है तो ये किसी का स्क्वायर बनेगा, एंड थ्री होता है किसी का क्यूब। अब हम स्क्वायर रूट ले लें तो क्यूब स्क्वायर से स्क्वायर साइन हट गया स्क्वायर रूट लेने के लिए, तो क्या हो जाएगा twenty eight upon sorry twenty eight upon twenty five equal to one plus R upon hundred. तो मैं सामने कर दूँ, दिखाई तो अभी दे देगा, तो इसके आगे मैं यहाँ कर दे रहा हूँ। तो twenty eight upon twenty five is equal one plus R upon hundred, plus one को उधर ले आए तो twenty eight upon twenty five minus one is equal to R upon hundred. Twenty five L C M लिया, कुछ ज़्यादा टाइम लग गया इस सवाल में, इससे ज़्यादा यूनिटरी मेथड से कर देते तुरंत हो जाता। ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी फाइव के तो कितना बचेगा थ्री, और हंड्रेड यहाँ ले क्रॉस मल्टीपल वाला, अपॉन का twenty five equal to R, twenty five four या फोर थ्री या ट्वेल्व, तो आर आ गई ट्वेल्व परसेंट। देखें किस ऑप्शन में दे रखा है, ऑप्शन फर्स्ट में ही दे रखा था, तो ये option first is the correct option. Okay, चलिए करते हैं question two. Find the amount and the compound interest on twelve thousand rupees in three year at five percent interest being compounded annually. ठीक है, तो सिंपल सिंपल फॉर्मूला है, पी दे रखा है, एन दे रखा है, आर दे रखा है, कैसे होगा बताते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू में प्रिंसिपल हमें गिवन है twelve thousand rupees, twelve thousand है, हाँ, टाइम दे रखा है थ्री इयर्स और रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें गिवन है five percent per annum. Amount पूछा इसमें, तो अमाउंट निकालते हैं फॉर्मूला सीधा सीधा, A equal to P one plus R upon hundred raise to the power three. तो वैल्यू पुट कर दो twelve thousand rupees, one plus R है five upon hundred raise to the power three, five से ही कैंसिल कर दो, फाइव वन जा फाइव से ट्वेंटी वन कैंसिल, तो ये कितना हो गया ट्वेल्व थाउजेंड। अब एल सी एम आ जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस वन का होल क्यूब।
तो इंटू ट्वेंटी प्लस वन क्या हो गया, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी का होल क्यूब। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो आपको जब भी अभी अभी बहुत सारे सवाल करेंगे, ये ट्वेंटी वन ऐसा नंबर है कंपाउंड इंटरेस्ट में अक्सर आ जाता है और पावर भी क्यू आती है, तो ट्वेंटी वन का क्यू आपको रटा होना चाहिए, नहीं है तो आपको twenty one into twenty one into twenty one करना है। ये होता है nine thousand two hundred sixty one. अभी आप करोगे आगे कई बार सवाल आएगा ये, मतलब ट्वेंटी वन का क्यू अक्सर आ जाता है क्वेश्चन में, तो ये सब टीचरों को भी रटा होता है, बच्चों को भी रट जाता है। और ट्वेंटी का स्क्वायर आप एट थाउजेंड टू टू जा या twenty into twenty into twenty लिख लो और कैंसिल कर लो, उससे कोई फर्क नहीं है। मैं लिख दे रहा हूँ सीधा twenty into twenty into twenty eight thousand, two two जा फोर टू जा एट और थ्री जीरो, तो थ्री जीरो से ये थ्री जीरो तो कैंसिल, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, और टू से डिवाइड कर दूँ वन पॉइंट फाइव आ जाएगा, या मल्टीपल करके डिवाइड कर देंगे अमाउंट आ जाएगा। चलो मल्टीपल कर दे रहे हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, कैरी वन, थ्री टू जा सिक्स वन सेवन और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन अपॉन टू, इतने रुपए अमाउंट हो गया। पॉइंट में निकाल देना, टू से डिवाइड कर देना सीधा सीधा, तो ये कितना टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स है ना, कैरी वन सेवनटीन हुआ, टू एट जा sixteen, carry one, two nine जा एटीन, टू वन जा टू और पॉइंट फाइव। इसका मैं आंसर चेक कर ले रहा हूँ कि मल्टीपल या डिवाइड में कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी, इसलिए। क्वेश्चन नंबर टू, कौन सी एक्सरसाइज है, थ्री है, अब कहाँ गया two, thirteen thousand eight hundred ninety one point five zero, बिल्कुल ठीक है। जस्ट अमाउंट सही तो कंपाउंड इंटरेस्ट तो निकल ही आएगा। अब कंपाउंड इंटरेस्ट और निकालना है तो कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होता है, ए माइनस बी, अमाउंट हमारे सामने दे रहा thirteen thousand eight hundred ninety one point five zero और वो है ट्वेल्व थाउजेंड, तो समझ गए वन थाउजेंड थर्टीन है तो ट्वेल्व खड़ा हुआ तो one thousand eight hundred ninety one point five zero आ गई आपकी सी आई यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट। तो ये क्वेश्चन टू कंप्लीट हुआ। चलिए करते हैं एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, question number three. Question three है calculate the amount if fifteen thousand is lent at compound interest for two years and the rate for the successive year. इसी में आगे सवाल, okay, eight percent per annum and ten percent per annum respectively. तो बहुत ईजी है, अभी बताया था हमने, एक ऐप नहीं दिखाई दे रहा तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा इसमें टू सक्सेसिव ईयर के लिए, है ना, एम सी क्यू कराया था सेकंड का। चलिए कैसे होगा बताते हैं क्वेश्चन को, सॉरी फोर बोल दिया मैं, थ्री है, थ्री। तो जो जो चीज़ दे रखी है वो लिख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें प्रिंसिपल दे रखा है fifteen thousand rupees. Two successive year के लिए, सक्सेसिव ईयर के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट है, पहली आर वन है एट परसेंट पर एनम और दूसरी ईयर के लिए are to हो गई, वो है टेन परसेंट पर एनम। एक एक साल के लिए होती है पावर वन आती है, समय वन वन लगेगा दोनों में। फॉर्मूला क्या होता है, A equal to P one plus R one upon hundred into one plus R two upon hundred. Okay, तो निकालते हैं अमाउंट ही पूछा है बस। पी की value fifteen thousand, one plus R one eight upon hundred, in other bracket R two की वैल्यू टेन है, तो one plus ten upon hundred. Cancel करना चाहो कर लो और ना करना चाहो तो मत करो, हंड्रेड एल सी एम ले लो, डायरेक्ट लिख सकते हो आप। स्टैंड स्टैंड में एक वन हंड्रेड एट और ये वन हंड्रेड टेन आ जाएगा, मैंने आपको शो कर दिया तब भी। हंड्रेड का वन में करेंगे हंड्रेड प्लस टेन, ओके ठीक है ना। तो ये हो गया अब फिफ्टीन थाउजेंड, ये कितना हो गया one hundred eight upon hundred, one hundred ten upon hundred. देखो एक जीरो से तो एक जीरो कैंसिल, अब देखो वन टू थ्री, एक दो तीन, और ये एक दो तीन जीरो कैंसिल हो गए। क्लियर। अब करते हैं कुछ, फिफ्टीन का मल्टीपल करूंगा, फिफ्टीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो ट्वेंटी आ जाएगा, कैरी वन, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन इंटू इलेवन, तो कितना आ गया, इलेवन का मल्टीपल कर दें, ये आंसर आएगा जीरो, इलेवन टू जा twenty two, carry two, eleven six sixty six और टू सिक्सटी एट का एट, कैरी सिक्स, इलेवन जा इलेवन और सिक्स सेवनटीन। तो आंसर आ गया, कितना अमाउंट हो गया ये seventeen thousand eight hundred twenty rupees. Answer मैं जरूर चेक करूंगा, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक ना कर दियो इसलिए। तो question number three seventeen thousand eight hundred twenty बिल्कुल सही है। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो आज हम यहीं स्टॉप करते हैं। मुझे उम्मीद है आज के तीनों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। कहने को तीन है क्योंकि एम सी क्यू में तो बहुत सारे हो गए थे छः सात क्वेश्चन, तो आठ सात क्वेश्चन आज के वीडियो में हो गए है ना। तो आगे के क्वेश्चन आप लोग ट्राई करिए, फोर फाइव सिक्स सब बहुत ईजी है, थोड़ी ईजी है, जल्दी खत्म हो जाएगी, क्योंकि पहली जो चैप्टर टू था इससे पहले वो विदाउट यूजिंग फॉर्मूला था तो टाइम लगा था। तो थ्री चैप्टर मैं दो तीन दिन में कंप्लीट कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास मैसेज आ रहे हैं चैप्टर फोर कराइए सर जल्दी से जल्दी। आज मैं मैसेज पढ़ रहा था कि चैप्टर सिक्स भी कराइए, हो सकता है उनके एग्जाम में हो, तो मैं ऐसा करूँगा चैप्टर थ्री भी चलता रहेगा साथ में, और मैं चैप्टर सिक्स की भी वीडियो बना के अपलोड करता रहूँगा। जिनका अगर एग्जाम है फिलहाल तो उनका कोई नुकसान ना हो। ओके, तो आप लोग चैनल के साथ बने रहिए, अपनी प्रॉब्लम पूछते रहिए, मैं उसको रिमूव करने की मूव करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आगे जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और वो वीडियो आपकी मिस नहीं होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिससे वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.